हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Mohali builders में। मैं विवेक वर्मा आज आपके लिए लाए हैं बहुत ही शानदार 250 स्क्वायर यार्ड का ये फ्लैट आप देख सकते हैं। ये सेकंड floor अवेलेबल है, पांच सोल्ड आउट हैं, फैमिलीज़ कुछ यहाँ पे रह रही हैं दोस्तों। ये आप देख सकते हैं इसका फ्रंट एलिवेशन सेक्टर 125 में है दोस्तों। 200 फुट जो रोड है airport रोड, उसके बैक साइड पे है। ये छः flats हैं, आप देख सकते हैं। फ्रंट एलिवेशन आप देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये सामने जो आप कोठियाँ देख रहे हैं, ये 200 फुट airport रोड है, pr7। बिल्कुल टचिंग है ये वाला प्रोजेक्ट हमारा। ये आप देख सकते हैं इसका front elevation. Six B H K, sorry, six floor का ये बनाया था हमने। इसमें से पांच हमारे ऑलरेडी सोल्ड आउट हैं। ये टॉप floor अवेलेबल है, फॉर सेल है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्किंग है। यहाँ पे दो गाड़ियाँ बहुत आसानी से लग सकती हैं। एक गाड़ी खड़ी है, एक गाड़ी इसके पीछे खड़ी हो सकती है दोस्तों। टू व्हीलर लगाने की काफ़ी स्पेस यहाँ पे अवेलेबल है। काफ़ी स्पेशियस पार्किंग है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे हम लाइंस लगा देंगे तीन, जब ये छः के छः हमारे सोल्ड आउट हो जाएंगे तो यहाँ पे तीन तीन लाइंस लगा देंगे ताकि सबको गाड़ी खड़ी करने की यहाँ पे आसानी रहे, पार्किंग की कोई प्रॉब्लम ना हो। ये टू व्हीलर्स खड़े हो सकते हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं। ये स्टेयर्स आप देख सकते हैं, डबल स्टेयर्स बनाई हैं ताकि किसी को ऊपर नीचे आने में दिक्कत ना हो दोस्तों। और काफ़ी स्पेशियस स्टेयर्स हैं। ये एमडीएफ की जाली लगी है सामने। मैं नीचे का फ्लैट आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये देखिए ग्रेनाइट लगा हुआ है, एंट्रेंस पे टाइल्स लगी हुई हैं, हैवी डोर्स लगे हुए हैं दोस्तों। सारे flats में सेम डोर्स हैं। ये डोर्स कोई बाहर से नहीं आया है, ना कोई फ्लश डोर है, सब डोर्स यहीं बने हैं दोस्तों। ये आप फॉल सीलिंग देख सकते हैं। ये मेन एंट्रेंस पे आप देखेंगे तो ये ग्लास लगा हुआ है सामने, एमडीएफ की जाली लगी हुई है ताकि ये बहुत ही शानदार लुक दे, ना ही ये गंदी होगी क्योंकि इस पर ग्लास लगा हुआ है। ये देखिए ये false ceiling, drawing room, wooden touch दिया है दोस्तों उसको शानदार बनाने के लिए। शैंडलियर साथ में मिलेगा आपको जो इसमें लगा हुआ है। ये ड्राइंग रूम आप देख सकते हैं, इसमें वॉलपेपर लगा हुआ है थ्री डी, काफ़ी स्पेशियस है। अगर अभी आप चाहें तो आपके चॉइस का वॉलपेपर लग सकता है। ये देखिए ये एंट्रेंस आ गई आपकी। ये फ्रंट लुक अंदर घुसते ही बहुत ही शानदार लुक देता है दोस्तों। अब हम किचन की बात करें तो ये आप देख सकते हैं ओपन किचन का कॉन्सेप्ट है। यू शेप में किचन बनी हुई है दोस्तों। ये इसमें अलमीरा दी हुई है पेंट्री के लिए, क्रॉकरी के लिए। लेटेस्ट ट्रेंड की Modular Kitchen है। ये देखिए आप, ग्रेनाइट काफ़ी अच्छा लगा हुआ है। ग्लेन की चिमनी आपको हम दे रहे हैं इसके साथ में, ग्लेन का चूल्हा भी आपको दे रहे हैं साथ में। जैगवार की फिटिंग है पूरे घर में, ये आप देख सकते हैं। मिक्सचर टैप्स लगी हुई हैं। यहाँ पे आपका फ्रीज़र आ जाएगा, काफ़ी स्पेशियस जगह है। सारी फिटिंग जैगवार की है दोस्तों इस घर के अंदर। ये देखिए, ये आपकी क्रॉकरी अलमीरा आ गई। यहाँ आपका फ्रीज़र आ जाएगा। ये सामने जो आप रूम देख रहे हैं, ये रूम जो है हमने बनाया है ग्लास लगा के। इसको आप स्टडी रूम बना सकते हैं, अपना ऑफिस रूम बना सकते हैं, anything you like. Fall ceiling हुई हुई है दोस्तों, टफन ग्लास है। किचन में भी आप देखेंगे तो फॉल सीलिंग लगी हुई है। ये जो आप विंडो देख रहे हैं इसके ऊपर हमने ब्लाइंड्स लगाई हुई हैं दोस्तों, तो आपको पर्दा लगाने की ज़रूरत नहीं है, ब्लाइंड्स हम आपको लगा के देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये मंदिर आ गया आपका। इसमें वुडन कैबिनेट हम बना के दे रहे हैं आपको मंदिर में। एमडीएफ की जाली लगी हुई है, गेट्स लगे हुए हैं ताकि मंदिर ओपन ना रहे। ये देखिए, अब हम बात करेंगे फर्स्ट बेडरूम की। तो ये आप देख सकते हैं, ये बेडरूम आ गया। इसमें भी अगर आप देखेंगे तो फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है, एलईडी पैनल लगा हुआ है, वॉलपेपर्स लगे हुए हैं। डोर्स की हम बात करें तो एट फीट के स्टैंडर्ड डोर्स हैं, जैसा मैंने आपको बताया था दोस्तों। सब डोर्स यहीं बने हैं, कोई बाहर से फ्लश डोर नहीं आया है दोस्तों। स्लाइडर कबर्ड्स हैं, आप देख सकते हैं। मैचिंग में वॉलपेपर लगा हुआ है, अगर आप चाहें तो आप अपने अपने हिसाब से वॉलपेपर लगवा सकते हैं। देखिए स्लाइडर कबर्ड है, ये देखिए ये वॉलपेपर जिसकी मैं बात कर रहा था। इसके साथ ये कर्टन्स भी हम लगा के दे रहे हैं, मैच्ड कर्टन्स हैं इसके साथ। ये आपका वॉशरूम आ गया, अटैच वॉशरूम के साथ है, आप देख सकते हैं इसका अंदर का लुक। लाइट एंड डार्क का कॉम्बिनेशन है दोस्तों। ये थ्री बेडरूम थ्री वॉशरूम है टू फिफ्टी स्क्वायर यार्ड के अंदर। दो बेडरूम जो हैं, सॉरी वन बेडरूम के साथ आपको वैनिटी मिलेगी, बाकी के जो टू रूम्स हैं उसके अंदर आपको वॉशरूम में वैनिटी नहीं मिलेगी, लेकिन वॉश बेसिन मिलेगा। अब हम चलते हैं सेकंड रूम की तरफ दोस्तों। ये सिक्स flats हमने बनाए थे, इसमें से फाइव सोल्ड आउट हैं, वन अवेलेबल है, 60%Roof Right के साथ है। ये देखिए, ये सेकेंड रूम का लुक आप देख सकते हैं, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है। ये एलईडी पैनल, इसमें बड़ी सी बड़ी एलईडी आपकी लग जाती है। ये वॉलपेपर लगा हुआ है, आप अपनी चॉइस का वॉलपेपर ऊपर लगवा सकते हैं दोस्तों। स्लाइडर कबर्ड्स हैं, ड्रेसिंग एरिया इसमें बना हुआ है।
ये देखिए, ये स्लाइडिंग कबर्ड है। यहाँ बड़ी से बड़ी एलईडी आपकी आ जाती है दोस्तों। ये वॉशरूम आप देख सकते हैं, इसमें वैनिटी लगी हुई है। डार्क एंड लाइट का कॉम्बिनेशन है, ऊपर फॉल सीलिंग वॉशरूम में हुई हुई है। जैगुआर की फिटिंग है सारे घर में। ये वैनिटी जिसकी मैं बात कर रहा था दोस्तों। अब वैनिटी के ऊपर जो हमने मिरर लगा रखा है दोस्तों, वो टच मिरर है, टच लाइट मिरर है। ये दवा, ये देखिए, ये इसमें लाइट्स जलती हैं जो बहुत ही शानदार लुक देती है वॉशरूम को। पिक्चर्स बहुत अच्छी आती हैं। टफ एंड ग्लास लगा हुआ है वॉशरूम के अंदर, so that the water can not spill it over. ये देखिए, अंदर वुडन फिनिश दे रखी है टाइल्स में। हमारी कोशिश होती है हम आपके लिए लाइव वीडियोस लेके आए दोस्तों, हम एडिटिंग नहीं करते हैं किसी भी वीडियो की। ये आपका घर बहुत ही शानदार लुक देगा जब आप इसमें रहने आएंगे। ये देखिए वॉलपेपर, आप वॉलपेपर अपनी मर्जी का लगवा सकते हैं, अभी आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। 200 फीट pr7 road के बिल्कुल ऑपोजिट है, प्राइम लोकेशन पे ये property है दोस्तों। ये देखिए, ये आपका आ गया मास्टर बेडरूम। ये फर्स्ट लुक आप देख सकते हैं मास्टर बेडरूम का, फॉल सीलिंग कंप्लीटेड है दोस्तों। ये बेड्स इसके अंदर हम आपको लगा के दे रहे हैं। साथ में ये जो दो बॉक्सेस आप देख रहे हैं, ये भी आपको साथ ही मिलेंगे बेड्स के। वॉलपेपर लगा हुआ है दोस्तों। मास्टर बेडरूम में कर्टन्स हम आपको लगा के देंगे, ये लाइटिंग आपको लगा के देंगे। एलईडी पैनल आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़ी एलईडी इसमें आ जाती है दोस्तों। नीचे बॉक्सेस दिए हुए हैं स्टोरेज के लिए। अब हम अगर बात करें अलमीराज की, तो ये आप देख सकते हैं अंदर वॉशरूम के साथ अटैच अलमीराज हैं, स्लाइडिंग कबर्ड्स लगी हुई हैं। इससे रूम जो है काफ़ी स्पेशियस हो गया है दोस्तों। 250 स्क्वायर यार्ड इसका साइज़ है। ये देखिए स्टैंडर्ड डोर्स इसमें लगे हुए हैं। ऊपर आपको बालकनी मिलेगी, नीचे वाले को पीछे, अ, काफ़ी बड़ा वेड़ा मिला है। ये देखिए, ये आपका मास-, मास्टर बेडरूम, इसमें वैनिटी लगी हुई है दोस्तों, ग्लास लगा हुआ है ऊपर तक। ये देखिए डार्क एंड लाइट का कॉम्बिनेशन है, टाइल्स का, जैगुआर की फिटिंग है। ये ग्लास की बात कर रहा था मैं, ये देख सकते हैं ऊपर तक लगा हुआ है। हैंगिंग लाइट इसमें हमने लगाई हुई है साथ में, बहुत ही ऑसम लुक देता है दोस्तों। बाकी की जानकारी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं। ये गोल्ड मेडल के स्विच हैं, we guard की वायरिंग हुई हुई है पूरे घर में, क्वालिटी पूरी मेंटेन की हुई है, क्वालिटी में एक रुपए का भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है दोस्तों। मेरा नंबर है 8553770770। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें ताकि आपको रोज़ एक नई property मैं दिखाता रहूं, आप अपने घर का आशियाना बना सकें। हमें एक मौका ज़रूर दें, हम आपको बहुत ही शानदार प्रॉपर्टीज़ देंगे दोस्तों। ये जिस कोर्टयार्ड की मैं बात कर रहा था, हमारे पास पैंतीस लाख से कोठियाँ शुरू हो जाती हैं दोस्तों। Sunny Enclave, Aerocity, mohali, सब जगह हमारे पास प्लॉटिंग अवेलेबल है। Mohali Builders एक बहुत ही अच्छा नाम है प्रॉपर्टीज़ के अंदर पिछले चौदह सालों से। फेसबुक पे भी हमारा आईडी आप देख सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं। Mohali Builders and Mohali Builders group, ये दोनों हमारे यूट्यूब चैनल हैं। मेरे चैनल को लाइक करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें, नीचे बेल आइकन को दबाते रहें। बाकी मेरे दोनों नंबर स्क्रीन पे दिए हुए हैं, दोनों में से आप किसी पे भी कॉल कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।